मेरे प्यारे बच्चे, मैं देख पा रहा हूँ तुम्हारी कोशिश और उसके बावजूद तुम्हारे आसपास लोगों की प्रतिक्रियाएं, तुम्हारे मन में चल रहे हज़ार लाख वो विचार, तुम्हारा वो दुख और फिर उन दुख के बीच थोड़ी सी खुशी और मुझ पर विश्वास। मुझे इन सब चीज़ों की अनुभूति है। मैं सब देख रहा हूँ, मैं सब सुन भी रहा हूँ। एक बात का याद रखना, तुम्हें बिना बताए, बिना जाने, जब तुम कुछ समझ नहीं पा रहे होगे उसी वक्त ये सब बदल जाएगा। कुछ इस तरीके से पलटेगा कि सब हैरान हो जाएंगे। इसलिए चाहे परिस्थिति कुछ भी हो, तुम अपना विश्वास मुझ पर बनाए रखना, अपने मन को शांत रखना और जो तुम करना चाह रहे हो उसकी ओर प्रयत्न करते रहो। सुन रहे हो ना? तुम अपनी कोशिश करते रहो। तुम्हारे और मेरे बीच ना कोई है ना कोई आ पाएगा। ये रिश्ता एक इतना प्यारा और इतना अनमोल है जिसे शब्द भी बयां नहीं कर सकते। तो जो नहीं समझ रहे हैं उन्हें समझा कर तुम क्या हासिल कर लोगे? इससे अच्छा है सिर्फ अपने ऊपर ध्यान दो, अपनी प्रगति पर ध्यान दो। जो हो गया है उसकी ओर अब मत देखना, अब बस ये देखना कि आगे तुम्हें कैसे और अच्छा करना है, कि कैसे तुम्हें ये सब सुधारना है। सिर्फ आगे की ओर देखो और देखना तुम्हारी ज़िंदगी बदलेगी, बहुत खूबसूरती से बदलेगी, समझे? और मैं तो हूँ तुम्हारे साथ, मैं तुम्हारे हर रास्ते में तुम्हारा साथ दूंगा, तुम्हें बताऊंगा कहाँ कब क्या सही है क्या गलत है। और बातें तुम बहुत अच्छी अच्छी करते हो, तुम मेरे बहुत प्रिय हो। अगर तुम झुक गए, अगर तुम गिर गए ना, तो मुझे बहुत दुख होगा। इसलिए तुम्हें झुकने नहीं दूंगा, ये मैं तुमसे अक्सर कहता हूँ और आज भी कह रहा हूँ। आश्वस्त रहो। अब न्याय होने वाला है, अब वक्त बदलने वाला है और पूरा ज़माना भी अब देखेगा कि मेरा बच्चा जिसे कोई भी तकलीफ़ पहुंचाए, वो भी जानबूझकर, तो मैं खुद खड़ा हो जाता हूँ, मैं खुद उसकी सुरक्षा करने वहाँ मौजूद हो जाता हूँ। इसलिए तेरे साथ तो तेरा साईं है, तुझे किसी की ज़रूरत नहीं है, समझे? जो तुमने मुझसे वादा किया है वो तुम पूरा करते जाओ और बस शांत रहो। ऊदी का सेवन करो, वो तुम्हें फ़ायदा करेगा।
आज अपने हाथों से किसी ना किसी पशु या पक्षी या कोई भी जीव को कुछ खिलाना, अपने घर को थोड़ा ध्यान देना और सुंदर तरीके से व्यवस्थित करना। यदि तुम मुझ पर विश्वास रखोगे तो धीरे धीरे सारे रोग दूर हो जाएंगे। और मुझे मालूम है तुम मुझ पर विश्वास करते भी हो, पर कभी-कभी बिल्कुल परेशान से हो जाते हो। क्यों होते हो? मैं तो हूँ ना तुम्हारे साथ। जिस वक्त तुम्हारा दिल छोटा हो, तुम्हें लगे कि तुम अकेले हो रहे हो ना, तुम मेरी लीलाओं का श्रवण करना या मेरे सच्चरित्र का पारायण करना, तुम देखना तुम्हें बदलाव महसूस होंगे। और इस बात को हमेशा याद रखना कि चाहे कोई कुछ भी बोले, मैं तुम्हारे साथ हमेशा हूँ और तुम्हारे साथ गलत नहीं होगा। मुझे पता है कुछ चीज़ें हुई हैं गलत, कुछ दर्द है जो तुम्हारे भीतर है, कुछ कह पाते हो, कुछ बस झेल जाते हो, लेकिन मैं तुम्हें वादा करता हूँ ये साल भी बदलेगा और इसके साथ तुम्हारी वक्त और परिस्थिति भी बदलेगी। तुम अपने पैरों पर खड़े रहोगे, चिंता मत करो, खुश रहो।